नमस्कार, Des Ki Baat में आपका स्वागत है। मैं हूं Akhilesh Sharma. इस वक्त पूरे देश की नजरें लगी हुई हैं Uttarkashi पर, जहां पर यह बताया गया कि किसी भी समय इकतालीस मजदूर जो कि 17 दिनों से फंसे हुए हैं बाहर आ सकते हैं। जो प्रगति है वो बताई गई है कि 60 मीटर तक की खुदाई करनी थी, अट्ठावन मीटर तक की हो चुकी है और आखिरी 2 मीटर पर काम चल रहा है। ये ऑपरेशन यानी आखिरी दौर में ही है और अगले चौबीस, आपको पता है कि पिछले 24 घंटों में 10 मीटर सुरंग खोदी गई है। ये कमाल किया है रैट माइनर्स ने और सुरंग में कई राज्यों के 41 मजदूर हैं। बाहर तैयारियां पूरी हो चुकी हैं, एम्बुलेंस तैयार हैं, हेलीकॉप्टर भी वहां पर देखा गया था और साथ ही जो एक अस्थायी अस्पताल बनाया है वहां पर भी सारी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। एक एक करके इन्हें बाहर निकाला जाएगा। बताया गया है कि एक श्रमिक को बाहर निकालने में 3 से 5 मिनट का समय लगेगा, यानी पूरा जो ऑपरेशन है उसमें 3 से 5 घंटे लग सकते हैं। और इसी के बारे में जानकारी दी है एनडीएमए के अता हसनैन।
कटर्स के साथ निकालते रहे, रात भर काम हुआ है इसके ऊपर। और टीम्स जो हैं हमारे रैट माइनर्स एक्सपर्ट्स जो हैं, बड़ा मुश्किल काम जो कर रहे हैं, बड़ी एनक्लोज स्पेस में कर रहे हैं, और साथ में आर्मी इंजीनियर्स, ये सब मिलकर इन्होंने काम किया है। They have been able to take it to 58 meters, which is a phenomenal achievement, I would say, कि 10 मीटर मैनुअल 24 घंटे से कम में उन्होंने अचीव किया है। This is something almost like as if a machine has been working. और इसके बावजूद अभी हम 58 मीटर पे हैं, पाइप पीछे से पुश होता गया है with the help of the auger machine, the pressure of the auger machine, and we are hoping another 2 metre तकरीबन लगेगा और अंदर पुश जब होगा तब we could say that are पार हो गए हैं। ये अंदेशा लगाया है कि एक एक इंडिविजुअल को आउट ऑफ द 41, एक एक इंडिविजुअल को तकरीबन 3 से 5 मिनट लगेंगे निकालने के लिए, ईच वन इंडिविजुअल। तो आप लगा सकते हैं कि आउटर लिमिट अगर हम देखें कि 5 मिनट अगर लगाते हैं एक इंडिविजुअल पे, वो तब एग्जैक्टली कंफर्म होगा जब पहला, दूसरा या तीसरा इंडिविजुअल निकलेगा। अगर 5 मिनट का भी अंदेशा लगाते हैं तो हम 3-4 घंटे, ऑलमोस्ट 3-4 घंटे लग जाएंगे, क्योंकि गैप भी होंगे बीच में, कुछ कंटिजेंसी होगी, कुछ इक्विपमेंट शायद टूटेगा, कुछ होगा, तो इसके मुताबिक आप 3 से 4 घंटे इसका अनुमान लगा सकते हैं।
और इस पूरे घटनाक्रम पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद है हमारे सहयोगी सुशील बहुगुणा। सुशील के पास मैं आऊँगा, लेकिन उससे पहले चलते हैं किशोर रावत के पास, जो कि घटनास्थल पर लगातार पिछले कई दिनों से मौजूद हैं और पल पल की जानकारी हमें देते आए हैं। किशोर, अभी लेटेस्ट अपडेट क्या है? यहाँ पर बताया गया था कि आखिरी 2 मीटर जो है उसकी खुदाई बाकी थी, उसके बाद पाइप डाला जाएगा, इसके बाद एक एक करके सभी श्रमिकों को बाहर निकालने का काम शुरू हो जाएगा। लेकिन ये भी कहा गया कि इसमें वक्त लगेगा 3 से करीब 5 घंटे तक का।
बिल्कुल, जो समय इसलिए लग रहा है क्योंकि जो अट्ठावन मीटर तक वो पार हो चुका था, सत्तावन मीटर करना था, लेकिन लैंडस्लाइड, क्योंकि जो पाइप है उसके ऊपर ठीक लैंडस्लाइड का मटेरियल है, इसीलिए उसको थोड़ा सा और पुश किया गया है आगे चार मीटर पाइप, ताकि वो मलबा अगर आए तो उस पाइप पे नुकसान ना हो, रास्ता बंद ना हो। इसी वजह से ये थोड़ा डिले हो रहा है। दूसरी बात है, एक श्रमिक को बाहर निकालने में जो एनडीआरएफ और एसडीआरएफ ने समय निकाला है, जो रिहर्सल करी थी, उसमें लगभग तीन से पाँच मिनट का समय लगेगा। उसमें उनको अंदर स्ट्रेचर भेजना है, उनको खींच के बाहर निकालना है, फिर उनको वापस जो स्ट्रेचर है फिर दोबारा भेजना है, तो ये समय की प्रक्रिया है, इसमें थोड़ा समय सारा कैलकुलेट होगा। इसके अलावा जब वो बाहर आएंगे, यानी टनल जो जहां पे मलबा है वहां से बाहर आएंगे, तो टनल के अंदर ही एक अस्थायी अस्पताल बनाया गया है जहां पर सारी फैसिलिटीज रखी गई है, क्योंकि बाहर का टेम्परेचर जो अलग है, यहाँ पे काफ़ी ठंड है और जो टेम्परेचर है काफ़ी निचला नीचे चला गया है, और वो अंदर जो टेम्परेचर था वो अलग है, तो दोनों के टेम्परेचर में अंतर होने से जो व्यक्ति सत्रह दिन से अंदर और एकदम बाहर आएगा तो उसकी सेहत पर असर पड़ सकता है, उसके हेल्थ पर दिक्कत आ सकती है। यही वजह है कि उसको पूरा देखने के लिए वहां पे डॉक्टर की टीम मौजूद है। जैसी ही वो डॉक्टर की टीम उन्हें ओके करेगी, अंदर एम्बुलेंस है, एम्बुलेंस भी अंदर ही जाएगी जहां स्थायी अस्पताल है, वहीं से एम्बुलेंस उनको बिठाएगी। और चिन्यालीसौड़ जो हॉस्पिटल बनाया, इकतालीस बेड का स्पेशल वार्ड बनाया गया, वहां पे सारी फैसिलिटीज रखी गई है, रूम हीटर भी लगाया है क्योंकि ठंडा काफी है और ये लोग सत्रह दिन से धरती के अंदर लगभग ढाई सौ मीटर अंदर है, और ऐसे में उन बाहर का टेम्परेचर बिल्कुल अलग है, वातावरण अलग है।
किशोर, मुख्यमंत्री इस वक्त कहां जा रहे हैं? मुख्यमंत्री का काफिला निकल रहा है, मुख्यमंत्री कहां जा रहे हैं सुरंग से दूर?
तो
क्या ये वापस चिन्यालीसौड़ जा रहे हैं इस समय?
देखिए मुख्यमंत्री नहीं, मुख्यमंत्री अभी जो ये नीचे यहाँ पर ऑफिस है, कैंप है, बिल्कुल बिल्कुल मुख्यमंत्री लगभग सवा घंटे से ज़्यादा, यानी एक घंटा अगर तीस मिनट लगाया या डेढ़ घंटा लगाया जाए तो अंदर रहे हैं।
क्योंकि गाड़ी में मुख्यमंत्री पुष्कर धामी ही बैठे हुए थे आगे।
और उसके बाद मुख्यमंत्री अभी फ़िलहाल जो इनका ऑफिस है यहीं से करीबन ढाई सौ, दो सौ मीटर की दूर ऑफिस है, मुख्यमंत्री फ़िलहाल वहां जा रहे हैं और वहां अभी अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे, क्योंकि अभी फ़िलहाल मुख्यमंत्री यहीं रहने, जो जानकारी मिली है यहीं रहेंगे, क्योंकि जैसे ही श्रमिक आएंगे तो मुख्यमंत्री फिर दोबारा अंदर जाएंगे, क्योंकि अभी जो चीज़ें चल रही है वो पाइप को थोड़ा वेल्ड किया जा रहा है, जैसे ही वो पुशअप हो जाएगा उसके बाद जो अंदर से Rescue Operation है एक एक निकालने का वो तेजी से होगा। जी
इसमें अंधेरा काफ़ी हो गया है वहाँ पर, तो क्या इसका भी ध्यान रखा जाएगा, क्योंकि अब से कुछ देर बाद ही कहा जा रहा है कि ऑपरेशन शुरू होगा निकालने का, तो अंधेरे के हिसाब से क्या तैयारियां वहाँ पर की गई हैं?
देखिए, रात हो चुकी है, अंधेरे के हिसाब से सभी जो तैयारियां पूरी है। टनल के अंदर सबसे पहले मैं बताऊंगा कि जो पाइप है, जिस पाइप के अंदर उन्होंने आना है उसमें लाइट लगाई हुई है, वहां पे अंधेरा नहीं है। इसके अलावा जो टनल के अंदर पूरी लाइटिंग की गई है, वहां पे बड़े-बड़े फ्लैश लाइट रखे गए हैं।
वहाँ पर रूम हीटर्स, जो बड़े-बड़े हीटर्स होते हैं, वो रखे गए ताकि वो टेम्परेचर थोड़ा मेंटेन रखे। और लाइट का इंतजाम पूरा है, पूरी टनल के आसपास लाइटिंग का इंतजाम किया गया है। जब ये यहाँ से हॉस्पिटल जाएंगे उस पूरे रास्ते पर पुलिस की गाड़ी इन्हें पायलट करेगी और पूरा एरिया जो ग्रीन कॉर्डिनोर कॉर्डिनोर बना रखा है इन्होंने एरिया को, वहां तक पहुंचेंगे। लगभग तैयारी पूरी हो चुकी है, लेकिन फिलहाल अभी ये देखा जा रहा है, अभी ये इंतजार किया जा रहा है कब ये ऑपरेशन पूरा हो और कब ये अंदर से बाहर निकले। जी।
शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के लिए। आप वहां पर लगातार नजर रखिए, हम आपके पास आगे भी अपडेट के लिए आते रहेंगे। और सुरंग से जिन मजदूरों के बाहर आने का इंतजार हो रहा है, उनमें से कई के परिजनों ने मीडिया से बात की, उन्हें अब अच्छी खबर का इंतजार है।
अभी तो बता रहा है कि ठीक है, लेकिन हम लोग को तो दिखाई नहीं दे रहा है ना, ठीक है कि बुरा है क्या पता।
आज सत्रह दिन हो गया, तो उतना दिन के हमका सब कोई देख रहा है, तो मतलब कि हम कुछ तो खुशहाली करेंगे ना। खाली हम बेसे बेस के हमारा बेटा खाली निकल जाए वहाँ से, और हम बेटा के खाली मुंह देखो और साथ में घर आ जाए, बस बेटा जैसे आएगा तैसे हम खुश के खुबारी के हम लोग खिलाएंगे रोटी।
तो खुशी है, तो निकालने के बाद तो फिर और खुशी होगा।
अच्छा लग रहा है, निकल जाने के बाद तो अच्छे से स्वागत करेंगे उनका।
तो आपको ये बता दें कि इस बचाव अभियान को भारत का सबसे बड़ा बचाव अभियान कहा जा रहा है। इतने समय तक इतनी कठिन परिस्थितियों में तमाम तरह की चुनौतियों का सामना करते हुए ये बचाव अभियान चल रहा है और बताया जा रहा है कि अब से कुछ ही देर बाद सभी श्रमिकों को एक एक करके यहाँ से बाहर निकाला जाएगा। हम भी उस अच्छी खबर की प्रतीक्षा करें, जैसे हमें मिलती है हम आपको बताएंगे। लेकिन इस पूरे अभियान पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान मौजूद हैं। प्रोफेसर जावेद एन मलिक, भूविज्ञान विभाग आईआईटी कानपुर, साथ ही प्रोफेसर यशपाल सुंदरियाल भूवैज्ञानिक, और हमारे सहयोगी सुशील बहुगुणा स्टूडियो में हमारे साथ बने हुए हैं। प्रोफेसर सुंदरियाल, आपसे के पास सबसे पहले आना चाहूँगा। जो चुनौतियां सामने आई हैं इसमें प्रकृति की भी चुनौती थी, विज्ञान भी जो है कई बार हार मानता दिखाई दिया, और आधुनिक से लेकर के जो प्राचीन तरीके हैं सबका इस्तेमाल कर लिया गया इसके भीतर, और अब माना जा रहा है कि जल्दी ही वो खबर जिसका पूरे देश को इंतजार है मिलने वाली है। लेकिन इन चुनौतियों पर अगर हम बातचीत करें तो अब भी क्या आपको लगता है कि वो जो आखिरी के दो मीटर हैं उसके लिए बहुत ज़्यादा सावधानी रखने की ज़रूरत है, इसीलिए शायद देरी हो रही है?
जी बिल्कुल, जो है आप हिमालय में जब काम कर रहे हैं और वो भी ऐसी कंडीशन में जो टनल कोलैप्स हो गई है, जिसकी सीलिंग पे जो है आयरन की रॉड थी वो नीचे गिर गई है, तो आप देख लीजिए कि जब ये घटना घटी बारह तारीख को, तो तेरह, तेरह, बारह तारीख से ही जो है दिन के बाद शुरुआत हो गई थी इस ऑपरेशन की, और आज अब जाकर के अभी भी ये कह रहे हैं कि अगर दो मीटर है तो हम लोगों को अभी थोड़ा इंतजार करना चाहिए। लेकिन अब लगता है कि वो अपने मिशन के बहुत नजदीक हैं और बहुत जल्दी ही जो है वो सफलता मिलने वाली है, ऐसी हमारी उम्मीद है।
जी प्रोफेसर मलिक, आपके पास आना चाहूँगा। ये जो पूरा ऑपरेशन चला है इसमें कई सारे हमने देखा है कि अलग अलग विभाग हों या भारत सरकार हो, राज्य सरकार हो, अन्य कई राज्य सरकार, इन सब ने मिलकर के काम किया है, लेकिन इस तरह की चुनौती जो कि पहली बार मिली है, किस तरह से इसको हैंडल किया गया है? प्रोफेसर मलिक, अपना अनम्यूट कर लीजिए, ऑडियो आपका नहीं मिल पा रहा है।
हाँ नमस्कार, अभी ठीक है?
जी नमस्ते जी, आप बिल्कुल ठीक है।
हाँ, तो मैं ये कहना चाहूँगा कि काफ़ी अच्छी तरीके से इसको हैंडल किया है। बस ये दुआ करते हैं कि अ, सारे लोग अ, सुरक्षित हों और बाहर आ जाएं। ये सबसे महत्वपूर्ण काम है। इस तरह की जो इवेंट्स हैं वो फ्यूचर में भी होंगे, लेकिन जो अभी हाल में जो स्थिति है वो काफ़ी अच्छी तरीके से हैंडल की गई है।
जी सुशील, आपके पास आना चाहूँगा। ये जो बात कही गई कि 60 मीटर तक था, अट्ठावन मीटर तक जो है वो पार कर लिया गया है, अब आखिरी के केवल 2 मीटर बचे हैं, तो ये किस तरह से होगा? अगर मान लीजिए पाइप ऊंचाई पर आता है तो फिर वो जो नीचे से लेकर के ऊपर तक की एक दूरी होगी उसको कैसे पाटा जाएगा, और या फिर ये जो टीम के लोग हैं वो उतर के फिर वहाँ से एक एक करके सबको बैठाएंगे, स्ट्रेचर पर डालेंगे, फिर खींचा जाएगा, किस तरह से ये रेस्क्यू किया जाएगा?
ये पाइप जो है बहुत ऊंचाई पर नहीं है, लगभग आदमी की हाइट के आसपास ही है, बहुत बिल्कुल नीचे भी नहीं है, बिल्कुल ये कह सकते हैं कि तीन चार फीट के आसपास होगा, क्योंकि इसके लिए एक माउंट बनाना पड़ता है मशीन के लिए, तो आसानी से उससे उतर सकते हैं लोग बाहर। अभी सिर्फ ये जो ध्यान रखने वाली चीज़ है कि मलबे से अगर पाइप बाहर निकल भी जाता है तो उसमें एक सेफ डिस्टेंस छोड़ा जाए, ताकि मजदूर जब पाइप में चढ़ें तो ऊपर से मलबा अगर गिरता है तो उसकी जद में ना आए, क्योंकि अब भी वहाँ शियर जोन है ही, आ, कोई भी वाइब्रेशन होती है या कुछ भी इस तरह का होता है तो ऊपर से मलबा या कुछ पत्थर गिर सकते हैं।
तो इसीलिए 60 मीटर की बात कही जा रही है, क्योंकि शुरुआत में कहा गया था कि 55 मीटर तक है, लेकिन ये 5 मीटर या 3 कुछ बढ़ाया गया है,
तो हाँ, इसीलिए वो वो safe distance, सेफ सेफ डिस्टेंस पे, ताकि मलबे से दो तीन मीटर आगे पाइप निकल जाए।
बढ़ाया गया है।
उसके बाद फिर काम तेज़ी से भी होगा और आस, क्योंकि जब मजदूर उसमें जाएंगे तेज़ी से तो कुछ वाइब्रेशन होता है, तो जब वो होता है और लूज सॉइल अगर वहाँ पर है, लूज रॉक्स हैं, तो कुछ गिर भी सकती हैं। जैसा हमने सड़क किनारे कई बार आपने भी पहाड़ों में चलते हुए देखा होगा कि पत्थर गिरते हैं अगर गाड़ियाँ जा रही हैं, तो एक सेफ डिस्टेंस रखने के लिए ये पूरी कोशिश हो रही है।
हाँ,
उसके बाद उनको जब निकालने की शुरुआत होगी तो मुझे लगता है कि आधे घंटे में सब लोगों को निकल जाना चाहिए।
तो किस तरह की मनोस्थिति उनकी होगी, उनका स्वास्थ्य किस तरह का होगा, इतने समय तक 17 दिनों तक सबसे कटे रहना, ये बात ज़रूर है कि एरिया काफ़ी बड़ा था, करीब 2 किलोमीटर लंबा वहाँ पर जगह है उनके पास, लेकिन इसके बावजूद भी सबसे कटे रहना और किसी तरह की जैसा आप कह सकते हैं कि बातचीत नहीं होना, बाहरी दुनिया से बिल्कुल कोई संपर्क नहीं, तो वैसे में किस तरह का असर उनके ऊपर होगा स्वास्थ्य के ऊपर, क्योंकि ठंड भी काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर अब है, तो ऐसे में इनको किस तरह की चिकित्सीय मदद की ज़रूरत होगी?
देखिए, एक तो सत्रह दिन बहुत ज़्यादा होते हैं कटे हुए रहना दुनिया से, लेकिन इस बीच ये हो गया कि उनके साथ संपर्क स्थापित हो गया था।
ना।
संपर्क स्थापित ये होने से ये हो गया कि बाहर से उनको आश्वासन मिल गया कि उनके लिए पूरी तैयारियां हो रही है, कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही। तो वो एक बड़ा आश्वासन होता है जहां सीधे आपसे जो है सरकार के मुखिया बात कर रहे हो। दूसरी चीज़ कि उन तक खाना पानी ये सब पहुंचाया जाने लगा और फिर धीरे धीरे जब वो छः इंच का पाइप डाला तो बेहतर खाना वगैरह हुआ। जहाँ तक ठंड की बात है तो जब आप सुरंग के अंदर होते हैं पूरी तरह से बंद, तो वहाँ बहुत ज़्यादा टेम्परेचर डिफरेंस नहीं होता है।
जी।
धरती के अंदर जब आप होते हैं बहुत ठंड भी नहीं होगी, बहुत गर्मी भी नहीं होगी, तो वो वेरिएबिलिटी वहाँ नहीं थी। अब जब वो बाहर निकलेंगे तो बाहर का टेम्परेचर पंद्रह डिग्री होगा, अंदर का हो सकता है कि पच्चीस से तीस डिग्री हो, तो उसके लिए उन्होंने पूरे इंतजाम किए होंगे। अब रही असली मनोवैज्ञानिक दबाव वाली बात। मनोवैज्ञानिक दबाव जो है वो बनता है जब तक कि आपको पता लगता है कि आप शायद न निकले, लेकिन जब ये आश्वासन मिल जाए कि आप निकल रहे हैं तो वो दबाव कम हो जाता है।
यहाँ निकल
लेकिन एक बड़ी चीज़ कि आप जहां सांस ले रहे हैं वो पूरा खनन से, मतलब एक तरह से खान है, वो एक तरह की सुरंग है, वहाँ कई हैवी पार्टिकल्स इस तरह के होते हैं जो आपके पिछले सत्रह दिन से लगातार आपकी हर सांस के साथ अंदर जा रहे होंगे, तो कहीं ना कहीं कुछ लोगों को इससे दिक्कत भी हो सकती है। लेकिन ये सारे लोग वो हैं जो बहुत ही सॉलिड लोग हैं अंदर काम करने वाले, तो मुझे नहीं लगता कि इनके हौसले पर कोई बहुत ज़्यादा कमी आई होगी हौसले में जब इनका संपर्क बाहर स्थापित हो गया। लेकिन फिर भी आ, हर आदमी की टॉलरेंस लिमिट अलग होती है, तो सबको ला, बाहर ला करके चेकअप होगा और अगर ज़्यादा दिक्कत होती है तो उसके लिए अस्पताल ले जाने की सारी व्यवस्थाएं हमने देखा। वहाँ चीनी चिनूक हेलीकॉप्टर भी है जो लोगों को ले जाने के लिए है, इनकेस ज़रूरत पड़ती है एम्स ऋषिकेश। लेकिन अब अंधेरा हो गया तो चिनूक हेलीकॉप्टर तभी उड़ेगा जब बहुत आपात स्थिति होगी, वरना साढ़े चार बजे के बाद ये कहा था कि चिनूक हेलीकॉप्टर नहीं उड़ेगा, अगली सुबह उड़ेगा।
वैसे ऐसी कोई आपात स्थिति वाली बात तो भी है नहीं, क्योंकि लगातार सबसे संपर्क में रहे हैं, पल पल की खबर अंदर तक भी मिलती रही है, वहां से भी टेलीफोन लाइन बिछी हुई है और वहां से उनसे संपर्क लगातार बना हुआ है।
अभी तक।
प्रोफेसर सुंदरियाल, आपके पास आना चाहूँगा, इस तरह की जो घटनाएं होती हैं इनको लेकर के काफ़ी बातचीत होती है। हालांकि अभी ये सब विश्लेषण नहीं हो रहा है कि इसमें क्या कमी रह गई, क्या चूक रह गई, लेकिन फिर भी अगर सावधानी रखने की बात हो तो क्या सावधानियां होनी चाहिए थी जिनका पालन नहीं हुआ और ऐसे में हुआ? या आपको लगता है कि अगर सुरंग बनाते हैं पहाड़ों को खोद करके तो इस तरह की घटनाओं को ध्यान में रखा जाता है कि हो सकती है, लेकिन इसमें यह कहा गया कि इसमें रेस्क्यू टनल नहीं बनाया गया।
हाँ, निश्चित रूप से जो है इसमें कुछ <laughs> खामियां थी, उसी वजह से ये सब हुआ, क्योंकि हिमालय हिमालय टेरेन में जो है आपको पूरा प्रोसीजर फॉलो करना पड़ता है, आपको जो नॉर्म्स है उनको पूरा फॉलो करना पड़ता है। और अब समय आ गया है कि जब हम जितनी भी टनल्स, क्योंकि यहाँ पे रेलवे का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट चल रहा है, उसमें लगभग लगभग सत्तर पचहत्तर या अस्सी किलोमीटर तक का जो रास्ता है उस रेल ने ऋषिकेश से कर्णप्रयाग तक टनल के अंदर से ही जो है वो पूरा करना है। तो जब रेल चलेगी तो वाइब्रेशन होंगे, सेकिंग होगी। तो अब ये भी टाइम आ गया है कि हम इन सब टनल का सेफ्टी ऑडिट करें और जो ये टनल जिसमें कि ये मजदूर फंसे हैं इसका तो ऑडिट होना ही चाहिए। और अगर ये सेफ्टी मेजरमेंट पूरे होते तो शायद ये घटना नहीं होती। तो कहीं ना कहीं जो है थोड़ा सा इसमें जो सपोर्ट सिस्टम था जितना स्ट्रॉन्ग मिलना चाहिए था उतना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट सिस्टम मिला नहीं, क्योंकि इस बीच कोई अर्थक्वेक भी नहीं आया, ऐसा कोई इंसिडेंट नहीं हुआ। तो नेचुरली जो है सपोर्ट सिस्टम वीक होने की वजह से ये टनल कोलैप्स हुई है और इस बात का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए और मुझे लगता है कि रखा जाएगा, क्योंकि इस घटना में जब हमारे प्रधानमंत्री के जो प्रधान सचिव हैं वो भी जो है यहाँ पे पहुंचे हैं टनल साइट पे, मुख्यमंत्री जो है रोज वहीं कैंप किए हुए हैं, तो निश्चित रूप से ये उनके समझ में ये बात आएगी, ऐसा मुझे विश्वास है। हालांकि हिमालय में हमारा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा नहीं रहा। 2013 केदारनाथ डिजास्टर के बाद जो अनसेफ प्लेसेस थे उन पे फिर से लोगों ने मकान बना दिए, फिर भी वहां पे बसा लोग बस गए, जो कि बहुत अच्छी एक प्रैक्टिस नहीं है। और सरकार को इन सब बातों का संज्ञान लेना चाहिए ताकि दूसरे किसी इवेंट में इस तरह की जो है जान माल का नुकसान न हो।
जी प्रोफेसर सुंदरियाल, जब हम बात करते हैं इसी सुरंग के बहाने हिमालय में बड़े बड़े बुनियादी ढांचे से जुड़े प्रोजेक्ट्स की, चाहे वो चार धाम हाईवे हो या इस तरह की टनलिंग हो, और ये टनल बनाना कोई नया काम है नहीं, ये चाहे टिहरी बांध हो, मनेरी भाली हो, कई बड़ी सुरंगें और बड़ी पुख्ता सुरंगें बनी हैं, तो निश्चित रूप से लापरवाही हुई होगी इसमें। और वैसे भी ये शेयर जोन है पूरा का पूरा, इसके नीचे से जैसे आप ही लोगों ने बताया कि एमसीटीज़ के नॉर्थ से होकर गुजरती है और कई भ्रंश हैं इसके नीचे, तो इसका ध्यान रखा जाना चाहिए। लेकिन क्या आपको लगता है कि कहीं हमारे पूरे इस प्रोजेक्ट को कंसीव करने में एक इस तरह की समझ थी कि ये कहा गया कि जिस तरह से दक्कन के पठार पर कोंकण रेल परियोजना बना दी गई, बसाल्ट का रॉक है, बहुत सॉलिड रॉक होता है, तो वहाँ तो वो चीज़ हो गई, उसी को रेप्लिकेट करने की हिमालय में कोशिश हो गई, ये बगैर समझे हुए ठीक से कि यहाँ तो जो विशिष्ट परिस्थितियाँ हैं वो बिल्कुल अलग हैं दक्कन के पठार से।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसा है कि हिमालय तो बिल्कुल अलग है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जैसा आपने बताया कि यहाँ पे शियर जोन बहुत है, क्योंकि टेक्टोनिकल अभी भी हिमालय एक्टिव है, लगातार उठ रहा है हिमालय। तो ऐसे डायनामिक सिस्टम में हम इसको जो है दक्षिण के पठार से नहीं जोड़ सकते, वो बहुत स्टेबल है कंपेरेटिव टू हिमालय। और दूसरी बात यह है कि जब हम यहाँ पे प्लान कर रहे हैं तो हमारी जो एग्जीक्यूशन है, जो प्लानिंग है, जो डिजाइन है, वो थोड़ा सा डिफरेंट होगा और जो हमारा सेफ्टी सिस्टम है वो काफी स्ट्रांग होना चाहिए, क्योंकि टनल जो है वैसा देखा जाए तो टनल पहाड़ों में अगर ट्रेवल करने के लिए काफी सेफ माना जाता है, लेकिन अगर टनल को आपने हिमालय के जो जियोलॉजी है उसके हिसाब से, उसकी टेक्नोलॉजी को, टेक्नोलॉजी के हिसाब से उसको नहीं बनाया है, तो जो सिलक्यारा वाला वाली घटना है, अभी तो इकतालीस मजदूर किसी तरह से रेस्क्यू हो जाएंगे, ऐसे हम सब सारे देशवासी उम्मीद कर रहे हैं। सत्रह दिन से सारे देश के लोग जो है वो टीवी चैनल्स पे जो है वो निगाह किए हुए हैं कि कब हमें ये सूचना मिलेगी कि ये बेचारे जो है उस सत्रह दिन के बाद उस
बिल्कुल एक ऐसा ही परिवार है हुगली में सौविक पखीरा फंसे हुए हैं सुरंग में, उनके परिवार के साथ हुगली में हमारे सहयोगी सौरभ गुप्ता है।
जी।
सौरभ के पास चल सकते हैं। सौरभ, उन्हें भी हमारी तरह इंतजार है और ज़्यादा ही इंतजार इस बात का कि कब अच्छी खबर वहां से मिलेगी।
ज़रूर कठिन समय है परिवार के लिए और परिवार इस वक्त उसी आ, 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 समय का इंतज़ार कर रहे हैं कि जब उन्हें ये खुशखबरी मिले कि उनके जो परिवार के सदस्य है उन्हें सही सलामत ये जो सुरंग है उससे निकाला गया है। हमारे साथ कुछ लोग हैं इनके परिवार के जो यहाँ पे अभी है। बहुत दिन आप लोग इस वक्त के लिए इंतज़ार किए हैं कि कोई खुशखबरी है जो उनको सही सलामत निकलने का जो एक खबर है वो जल्दी आए।
हाँ वो तो है, जल्दी तो है, सबको है जल्दी, लेकिन मन तो मन नहीं रहा है। और सत्रह दिन हो गया, सत्रह दिन इंतज़ार करना बहुत बड़ी बात होता है।
और परिवार का क्या हालत है? जाहिर सी बात है कि सब चिंतित होंगे।
चिंतित तो है, बहुत चिंतित है इधर, मतलब खाना भी चला गया, सही टाइम से खाना नहीं हो रहा है, काम भी सही टाइम से हो नहीं रहा है। मम्मी का तो तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है उसका, हाँ पापा का भी तबीयत ख़राब है। ऐसे में जल्दी आ जाए यही गॉड के पास ये कर सकते हैं, दुआ कर सकते हैं।
ठीक है, आज की खबर के बाद थोड़ी सी राहत मिली है,
थोड़ी बहुत तो राहत मिली है, लेकिन अभी तक तो है। पाँच बजे हैं, पाँच बजे बोले थे, लेकिन अभी तक तो छः बज गया, छः से ऊपर हो गया।
चिंता है। देखिए, परिवार के लिए हर पल इस समय एक चिंता के विषय है, क्योंकि उन्हें बहुत दिन से ये उम्मीद है कि जल्दी से जल्दी सौभिक पखीरा या बाकी जो लोग फंसे हुए हैं सुरंग के अंदर उन्हें निकाला जाएगा। लेकिन इस जो ऑपरेशन चल रहा है इसमें समय लग रहा है। बहुत ही केयरफुल तरीके से इस जो ऑपरेशन है इसे चलाया जा रहा है, इसीलिए समय लग सकता है। लेकिन परिवार वाले भी यही कह रहे हैं कि समय लीजिए, सुरक्षा के साथ उनको बाहर निकालिए और सही सलामत आ, उनको सटीक तरीके से बाहर निकालिए। यही परिवार की उम्मीद है, जो लोग वहाँ पे सुरंग में फंसे हुए हैं उनके परिवार का यही उम्मीद है।
जी बिल्कुल सौरभ, हमारी भी यही उम्मीद है और प्रार्थना है कि जल्द से जल्द वहाँ से अच्छी खबर मिले। सारे जो श्रमिक फंसे हैं 17 दिनों से 41 श्रमिक हैं बाहर निकलें और अपने परिवार वालों से मिल सकें। शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के लिए।
अखिलेश, अगर इनको हम देखें जो अंदर लेबरर हैं, ये पूरा एक तरह से उत्तर भारत का प्रतिनिधित्व है पूरा।
हाँ,
आप देखेंगे इसमें सबसे ज़्यादा पंद्रह झा पंद्रह झारखंड से हैं, आठ उत्तर प्रदेश से हैं, पाँच उड़ीसा से हैं, पाँच चार बिहार से, तीन पश्चिम बंगाल से, दो Uttarakhand, दो असम और दो हिमाचल।
वो नक्शा है हमारे पास, वो नक्शा अगर हम चाहें तो दिखा सकते हैं दर्शकों को। हाँ हाँ,
तो पूरा एक तरह से उत्तर और उत्तर पूर्वी भारत जो है वहाँ के मजदूर अंदर हैं। तो <clears throat> सभी राज्यों की सरकारें काफ़ी चिंतित भी हैं अपने अपने राज्य के लोगों को लेकर।
और सभी ने सहयोग किया इसमें, केंद्र सरकार हो, राज्य सरकार हो, तमाम।
बिल्कुल।
ये जो नक्शा आप जो बात कर रहे थे, आप चाहे तो एक बार फिर से जानकारी दे सकते हैं। उत्तर प्रदेश से आठ, जो इकतालीस मजदूर फंसे हैं उनमें उत्तर प्रदेश से आठ हैं, बिहार से पाँच हैं, झारखंड से पंद्रह हैं, उड़ीसा से पाँच श्रमिक वहाँ पर हैं, पश्चिम बंगाल से तीन हैं, जिसमें से एक परिवार से अभी आपने देखा बात हुई है, Uttarakhand से भी दो श्रमिक यहाँ पर फंसे हुए हैं, हिमाचल प्रदेश से एक है। और जो राहत कार्य हुआ है सुशील, उसके बारे में भी बता दी कि उसमें भी देश भर से, यहाँ तक कि विदेश से भी एक्सपर्ट्स आए हैं और उन्होंने सबने कंधे से कंधा मिला करके इस अभियान को चलाया है। उम्मीद यही रहेगी कि जल्द से जल्द वहाँ से अच्छी खबर मिले और ये जो बचाव का अभियान है ये अपने चरम पर पहुँचे और सभी श्रमिक जो है सुरक्षित बाहर निकल करके आए। तो Uttarkashi की सुरंग से इकतालीस मजदूर बाहर आने ही वाले हैं, उन्हें बाहर लाने का ऑपरेशन आखिरी दौर में है। पिछले 24 घंटों की अगर बात करें तो यहाँ पर 10 मीटर सुरंग खोदी गई है और आखिर में रैट माइनर्स ने कमाल किया। सुरंग में कई राज्यों के इकतालीस मजदूर पिछले 17 दिनों से फंसे हुए हैं। उन्हें बाहर निकालने के बाद उन्हें सुरक्षित अस्पताल तक पहुंचाने के लिए एम्बुलेंस तैनात की गई है। साथ ही वहीं पर एक अस्थायी अस्पताल भी बना दिया गया है। हमारे साथ हमारे खास मेहमान बने हुए हैं हमारे सहयोगी सुशील बहुगुणा, साथ ही प्रोफेसर जावेद मलिक भूविज्ञान विभाग आईआईटी कानपुर और प्रोफेसर यशपाल सुंदरियाल भूवैज्ञानिक। प्रोफेसर मलिक, आपके पास आना चाहूँगा। ये जो पूरी टनल थी, जिस तरह से इसका निर्माण किया गया और ये दुर्घटना हुई, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? हालांकि बाद में इस पर चर्चा काफ़ी होगी, पोस्टमार्टम भी पूरा किया जाएगा, लेकिन जो चुनौतियां सामने आई और जिस तरह से आधुनिक मशीनें लाने के बावजूद भी इस काम में आखिरी मौके पर अड़चन आ गई और अब भी यही कहा जा रहा है कि सुबह तक शायद सभी श्रमिकों को बाहर निकाला जा सके सुरक्षित, तो एक के बाद एक कई दिक्कतें इसमें आती गई।
देखिए, सबसे पहले तो मैं कहूँगा जो प्रोफेसर सुंदरियाल ने कहा है कि ये हिमालय जो है ये काफ़ी यंग डिफॉर्मेशन इसमें चल रहा है और ये इसमें रॉक्स जो हैं वो काफ़ी फ्रेजाइल हैं। और ये भी देखा गया है कि इसके आसपास मैं आज ही देख रहा था इस एक जियोलॉजिकल मैप को कि यहाँ पे काफ़ी शेयर जोन्स हैं, जो कि एमसीटी तो है ही है, लेकिन लोकल छोटे फॉल्ट्स भी हैं जिसकी स्टडीज़ मैं मानता हूं कि की गई होगी, और ये फ्रेजाइल रॉक्स होने के कारण ये समस्या बन रही और आगे भी बनेगी करके। तो इसके लिए हमने क्या काम किए हैं और क्या संज्ञान लिए हैं, ये हमारे लिए जानना ज़रूरी होगा। अभी तो ये रेस्क्यू हो गया, लेकिन फ्यूचर में अगर जब टनल ऑपरेशनल हो जाती है तब भी क्या इस तरह की परिस्थिति बनी रहेगी या ऐसे इवेंट्स होंगे, इस बारे में हमको ध्यान रखने की बहुत ज़रूरी है। और ऐसे जितनी भी प्रोजेक्ट्स हैं हमारे देश में जो चल रहे हैं मेनली इन हिमालयस, उसके लिए एक सेट ऑफ स्टडीज़ करनी बहुत ज़रूरी है, जो कि हम लोग कहते हैं कि along with the geological studies fault mapping करना बहुत ज़रूरी है, जो कि मुझे लगता है कि किया गया होगा, लेकिन ये एक प्रश्न चिन्ह है हमारे दिमाग में कि ये किया था कि नहीं किया था, क्या ये शेयर जोन एंटिसिपेट किया गया था कि नहीं किया गया था।
जी।
यहाँ पे जो रॉक टाइप्स हैं, जिस तरह की जितना मुझे समझ है कि फेलाइट्स और क्वार्ट्जाइट्स हैं, फेलाइट्स काफ़ी फ्रेजाइल रॉक्स होते हैं करके, मेटामॉर्फिक रॉक्स हैं, तो और सैंडस्टोन और शेल भी है।
ठीक है। प्रोफेसर सुंदरियाल, आपके पास आना चाहूँगा। दुनिया भर में टनल्स बनती हैं, कभी समुद्र के नीचे बनती हैं, कहीं दुर्गम पहाड़ियों पर बनती है, पर्वतों पर बनती है, और इसलिए बनाई जाती है ताकि जो आम लोग हैं और साथ ही जो दूसरी ज़रूरत है वो पूरी हो सके, आम लोगों को आना जाना वो आसान हो सके, समय बचता है, दुर्घटनाएं इससे बचती है। लेकिन फिर भी भारत में चूंकि आप देख रहे हैं कि पिछले कुछ वर्षों से ज़्यादा तरक्की तेज़ी से हो रही है और सड़कों का निर्माण हो या इस तरह के हाईवेज़ का निर्माण हो, तो ऐसे में क्या आपको लगता है कि इससे सबक लेते हुए कुछ प्रोटोकॉल्स बनाए जाने चाहिए और अभी भी जहाँ जहाँ देश में अलग अलग जगहों पर काम चल रहा है उनका भी एक तरह का ऑडिट, सेफ्टी ऑडिट होना बहुत ज़रूरी है?
बिल्कुल, मैं तो चाहूंगा कि हर जगह का सेफ्टी ऑडिट हो, लेकिन अगर प्रा, प्राथमिकता पे जो है, जो हमारा रेलवे का जो प्रोजेक्ट है ऋषिकेश कर्णप्रयाग वाला, उसमें कई टनल बन के तैयार हो गई हैं और उन टनल्स का सेफ्टी ऑडिट होना बहुत जरूरी है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि जितनी तेजी से हम इस काम को कर रहे हैं, हम सोच रहे हैं कि बहुत जल्दी हो जाएगा तो लोगों को बहुत सुविधाएं मिल जाएंगी, तो थोड़ा सा हिमालय में अब आप ये देखिए कि सत्रह मजदूर जो है वो, सॉरी इकतालीस मजदूर सत्रह दिन से फंसे हुए हैं और Rescue Operation में कितनी ज्यादा दिक्कतें आई, तो ये हिमालय टेरेन की वजह से सब कुछ हुआ है। तो अब जब जो है एक Rescue Operation में हमको साठ मीटर का जो मलबा पड़ा हुआ था उसके अंदर एक पाइप को पेनिट्रेट करने में, उसको जो है पुश करने में हमें सत्रह दिन लग गए, साठ मीटर।
तो ये सब चीजें ध्यान में रख करके और तब कोई भी योजना बनाई, बनानी चाहिए। निश्चित रूप से ये जो टनल थी ये इसीलिए थी कि लोगों को 19-20 किलोमीटर कम सफर करना पड़ेगा और टनल अगर तरीके से बनती है, बहुत अच्छी उसमें टेक्नोलॉजी और उसको मजबूती से बनाया जाता है, तो टनल्स जो है उनको मैं सेफ वे मानता हूँ हिमालय के लिए। लेकिन जिस हिसाब से, जिस तेजी से हम ये सब काम कर रहे हैं, वो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं जब हम तेजी से कोई काम करते हैं तो लापरवाहियां होती है। तो
सुशील, सुशील आपके पास आना चाहूँगा।
इसमें मैं एक बात,
अभी ये कहा गया कि ब्रेक थ्रू नहीं हुआ है और अगर हो सकता है कि सुबह तक का समय लगे सभी श्रमिकों को बाहर निकालने के लिए।
जी, ये अभी सैयद अता हसनैन जनरल साहब जो है उन्होंने बात कही है, तो देखना है कि कितना समय लगता है। लेकिन एक बात मैं सुंदरियाल साहब की बात पे और जोड़ना चाहूँगा हाँ। कि हिमालय जैसे जो यंग फोल्ड माउंटेन्स हैं, जो इतने फ्रेजाइल हैं, उनमें हमको चीज़ों को बड़ा बनाने पर जोर नहीं देना चाहिए, चीज़ों को टिकाऊ बनाने पर जोर देना चाहिए। चाहे सड़कें हों चाहे सुरंगें हों, वो स्टेबल होनी चाहिए, उनमें दुर्घटनाएं ना हो, लैंडस्लाइड ना हो इस तरह की, ताकि जैसा उन्होंने कहा सत्रह मीटर, सत्रह दिन लग गए साठ मीटर पेनिट्रेट करने में एक छोटी एक मीटर की पाइपलाइन को। तो अगर पूरी कोशिश ये हो कि जो चीज़ बने वो छः मीटर सात मीटर बने, लेकिन टिकाऊ बने उसमें।
मुझे लगता है टनल बनने में तो इतना समय नहीं लगता, वो चूंकि जो टनल का मलबा गिरा है और जो मशीनें उनको काट नहीं पाई, शायद ये इसलिए ज़्यादा समय लगा है।
हाँ, क्यों मतलब इसी सावधान, बिल्कुल बिल्कुल
और सावधानी भी रखनी है आपको, क्योंकि आपके श्रमिक आप जो रेस्क्यू काम में लगे हैं उनकी भी तो आपको जान की हिफाजत करनी थी।
जी, तो लेकिन मैं कह रहा हूं कि इस तरह की स्थिति कहीं और भी सामने आ सकती है, तो बेहतर यह है कि चीज़ों को टिकाऊ बनाते हुए आगे बढ़ें और उसको चौड़ा करने या बड़ा करने से ज़्यादा स्टेबल करने पर जोर दें।
शुक्रिया आपका सुशील इस तमाम जानकारी के लिए। उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द वहां से अच्छी खबर आए। और प्रोफेसर मलिक और प्रोफेसर सुंदरियाल, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो उत्तरा Uttarkashi की सुरंग में पिछले 17 दिनों से फंसे 41 श्रमिकों को बाहर निकालने की तैयारियां अंतिम चरण में हैं। बताया गया कि यह ऑपरेशन आखिरी दौर में है। अगले पिछले 24 घंटों में 10 मीटर सुरंग यहां पर खोदी गई है और सुरंग में कई राज्यों के 41 मजदूर पिछले 17 दिनों से फंसे हुए हैं। क्या तैयारियां हैं, इसको लेकर हमारे सहयोगी प्रशांत ने चर्चा की है एनडीएमए के सदस्य लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अता हसनैन से।
पूरे देश की नज़र इस बात पर है कि सिलक्यारा टनल में फंसे मजदूर कब तक बाहर आएंगे और इस पर अंतिम जो स्टेप है वो उठाया जा रहा है। हमारे साथ हैं एनडीएमए के सदस्य लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अता हसनैन साहब। सर, अभी क्या स्टेटस है? हम लोग दिन से सुन रहे हैं कि कभी भी मजदूर बाहर आ सकते हैं, अभी क्या स्टेटस है?
देखिए, स्टेटस ऐसा है कि 10 मीटर आगे वो टनल जो है वो प्रोग्रेस कर गया है मगर ब्रेक थ्रू नहीं हुआ है। वो ब्रेक थ्रू होने के लिए अभी भी थोड़ा वक्त लगेगा और हमें अंदेशा है कि उम्मीद करते हैं, प्रार्थना करते हैं कि अब कोई अड़चन सामने ना आए। कल से अब तक 10 मीटर आगे गए हैं, जो मैं समझता हूं कि बहुत एक चमत्कार के तौर पे ज़बरदस्त अचीवमेंट हमने किया है। इसमें काम जो कंट्रीब्यूशन हुआ है रैट माइनर्स का, बड़ा रिस्क प्रोन काम हुआ है। उन सब ने टीम वर्क करके मिलाकर ये काम अचीव किया है। रास्ते में अड़चने थी, मेटल ऑब्जेक्ट्स थे, उनको काट के निकाला है। और अब मैं समझता हूँ आखिरी 2 मीटर जिसकी आवाज़ें उस तरफ सुनने में आ रही हैं कि उधर आवाज़ें भी आ रही हैं, जब वो पुश होकर पहुँचेगा वहाँ, थोड़ा और शायद उसके अंदर एक सेगमेंट लगाकर पाइप को और पुश करना पड़े, स्टेबलाइज हो जाए, उसके बाद ये प्रोसेस उनको निकालने का शुरू होगा। मेरे लिए, भारत सरकार के लिए, हम समझते हैं कि जब तक इकतालीसवां आदमी बिल्कुल राजी खुशी बाहर नहीं निकलता तब तक यह अभियान नहीं खत्म होगा।
किस तरह की अड़चनें आ सकती हैं अभी भी अगर हम बात करें तो?
देखिए, ये मैं आपको नहीं कह सकता हूं कि यह बड़ा अनप्रिडिक्टेबल माहौल है। इसमें 20 मीटर के अंदर बहुत अड़चने आई, 5 मीटर के अंदर भी बहुत अड़चने आई। तो अब ऐसे अगर कोई पत्थर आ गया, कोई चट्टान आ गई, कोई रॉड आ गया, उस, लोहे का रॉड आ गया, तो तब भी वक्त लगेगा काटने के लिए, ड्रिलिंग करने के लिए। तो इसमें कुछ डिले, टाइम डिले हो सकता है। तो इसलिए प्रीमैच्योरली हम कोई अनाउंसमेंट नहीं करना चाहते हैं।
जी नहीं, कई दिनों से बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि करना भी नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी अब अब कितना समय लग सकता है, अच्छी खबर कब तक आ सकती है?
अच्छा से अच्छा अगर सब कुछ ठीक रहा तो मैं समझता हूँ कल, कल सुबह किसी वक्त वर्कर्स को निकालना शुरू कर देना चाहिए और पूरा मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार है उनके लिए। दिन में ज़रा आसान होगा निकालना, रात के वक्त सुरंग के अंदर भी लाइट वाइट नहीं होती है तो और प्रॉब्लम होता है। तो मैं समझता हूँ कि शायद दिन में ये काम ज़्यादा होगा और उसका इंतज़ार है हमें।
एक आखिरी सवाल मैं समझने के लिए पूछ रहा हूँ, एसओपी क्या होता है ऐसे मामलों में? मजदूर बाहर आते हैं उसके बाद इस कोई स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल बना हुआ है क्या?
ये पहली दफ़े ऐसी, ऐसा इंसिडेंट हो रहा है। कुछ साल पहले 2015 में पहले हुआ था हिमाचल में भी ये, मगर ऐसी कंडीशन के अंदर जैसे ही वो निकलेंगे बाहर तो शायद उनको एक एक करके प्रोग्रेसिवली उनको मेडिकल चेकअप होगा, वहीं पर स्पॉट पे ट्रायज होगा, प्रायोरिटाइजेशन होगा।
जी पहले, हाँ जी,
जिसको समझते हैं ज़रूरी इमीडिएटली इवैक्यूएट करना, उनको इवैक्यूएट किया जाएगा। एयरफोर्स की स्टैंड बाय हवाई जहाज़ वहाँ पर हेलीकॉप्टर है। अगर कल सुबह होना है तो सबके सब दो, एक या दो सॉर्टीज़ में जा सकते हैं वहाँ पर, और 48 से 72 घंटे तकरीबन हॉस्पिटल में रहेंगे ये, और उसके बाद उनके छुटकारा मिलेगा सबको।
बहुत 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 शुक्रिया। तो फिंगर्स क्रॉस्ड है और उम्मीद ये की जा रही है कि जो काम चल रहा है वो जल्द से जल्द ख़त्म हो, लेकिन अता हसनैन ये भी कह रहे हैं कि जब तक इकतालीस के इकतालीस मजदूर टनल से बाहर नहीं आ जाते हैं तब तक धैर्य रखना होगा और तब तक ये काम जारी रहेगा। नई दिल्ली से प्रशांत, NDTV India.
इस समय दिल्ली से एक बड़ी खबर आ रही है। दिल्ली में वायु प्रदूषण की स्थिति में थोड़ा सुधार होने के बाद अब ग्रैप तीन को हटा दिया गया है और आपको बता दें कि B S three petrol car पर जो रोक लगी थी वो भी खत्म कर दी गई है। B S four diesel car पर लगाई गई रोक भी हटा दी गई। इस बारे में अधिक जानकारी के लिए हमारे सहयोगी शरद शर्मा हमारे साथ जुड़ रहे हैं। शरद, और क्या-क्या कारण बताए गए हैं और क्या-क्या इसका असर पड़ेगा?
देखिए, जैसे हम सब जानते हैं कि दिल्ली में कल शाम के बाद से मौसम में काफी बदलाव हुआ है और थोड़ी बरसात भी हुई है, जिसकी वजह से कल जहां एक्यूआई, जो एवरेज एक्यूआई था दिल्ली का, वो तीन सौ पिचानवे पहुंचा हुआ था, तो आज जो एवरेज एक्यूआई आया है वो करीब तीन सौ बारह आ गया है। तो ये कहना है commission for air quality management का, जो सब देखता है और इस पर कार्रवाई करता है, उसका ये कहना है कि जो ग्रैप थ्री लगाने के लिए जो लेवल चाहिए उससे तिरासी पॉइंट नीचे पोल्यूशन का लेवल पहुंच गया है, तो ऐसे में ग्रैप थ्री हट गया है। इसका सीधा मतलब जैसा कि आपने बताया कि सबसे पहले तो जो रोजाना गाड़ी चलाने वाले लोग हैं उनके लिए राहत है कि बी एस फोर जो डीजल, बी एस फोर पेट्रोल के नीचे की जो कार है और बी एस थ्री डीजल की जो कार है, उन पे जो रोक लगी हुई थी ये खत्म हो गई है। साथ में जो कंस्ट्रक्शन और डेमोलिशन पर जो प्रतिबंध लगा था ये सब खत्म हो गया। तो ये दो अहम चीजें थी जो ग्रैप थ्री के तहत लगी थी, ये अब हट गई हैं। तो एक तरह से हम ये देख सकते हैं कि एक, एक काफी राहत की स्थिति है कि ग्रैप फोर भी दिल्ली में लगा था वो भी हट गया और अब ग्रैप थ्री भी दिल्ली में जो लगा था वो हट गया। लेकिन अभी भी जो फोरकास्ट है वो ये है कि बेहद खराब श्रेणी जो है उसके अंदर आने वाले दिन में दिल्ली के अंदर प्रदूषण का लेवल रहेगा।
जी शुक्रिया आपका शरद इस तमाम जानकारी के लिए। और Des Ki Baat में इतना ही। नमस्कार।